नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, बिहार में जितने भी यूनिवर्सिटी है ना, उन सभी के द्वारा जो है एक नोटिस जारी किया जा रहा है। हालांकि अभी जो है कुछ ही यूनिवर्सिटी के द्वारा आप देखेंगे तो नोटिस निकल के आया हुआ है। जैसे कि ललित जो मिथिला यूनिवर्सिटी है उसके माध्यम से देख सकते हैं कि यहाँ पे नोटिस जारी किया गया है कि जो भी विद्यार्थी जो है पढ़ाई कर रहे यूनिवर्सिटी के जो छात्र छात्राएँ हैं उनको जो है एबीसी कार्ड बनवाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि इसको जो है पूरी तरह से मैंडेटरी कर दिया गया है। और मैंने जो है इससे पहले भी वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी दिया था कि अगर आप पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट हैं तो कहीं ना कहीं आपके पास एबीसी कार्ड यानी कि अपार कार्ड होनी चाहिए। सो आज की इस वीडियो में आपको हम बताने जा रहे हैं कि अगर आप भी अपना एबीसी कार्ड यानी कि जो apaar id card बोला जाता है उसको आप क्रिएट करना चाहते हैं तो किस तरह से खुद से ही क्रिएट कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट में, कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। देखिए, एबीसी कार्ड क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको जो है डिजी लॉकर के ऑफिशियल पोर्टल पे आना होगा। डिजी लॉकर के बारे में थोड़ा सा आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं। जैसे कि देखिए, यहाँ पे जो भी डिजिटल डॉक्यूमेंट होता है उसको आप इशू कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपका आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस, जो भी आपका रजिस्ट्रेशन डिटेल्स होता है, या फिर आपका मार्कशीट हो गया, बहुत सारे ऐसे जो डॉक्यूमेंट होते हैं ना वो आप यहाँ पे इशू करके अपने फ़ोन में रख सकते हैं, डिजी लॉकर में रख सकते हैं और कहीं भी दिखाते हैं तो पूरी तरह से वैलिड भी माना जाता है, कोई भी इससे समस्या नहीं आती है। तो यहाँ पे जो आपका एबीसी कार्ड है वो क्रिएट करने का आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। इसका फुल फॉर्म होता है एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट, इसको अपार भी बोला जाता है, ठीक है। तो इसके माध्यम से आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं डिजी लॉकर के, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको अगर क्रिएट करना है तो साइन अप करना होगा, क्योंकि डिजी लॉकर पे आपका अकाउंट होनी चाहिए। अगर आपका पहले से अकाउंट है तो आप यहाँ पे साइन इन के बटन पर क्लिक करके अपना जो भी मोबाइल नंबर या फिर यूज़र आईडी या फिर आधार नंबर को डालकर ओटीपी के थ्रू या फिर एम पिन के थ्रू लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन अभी तक आपका डिजी लॉकर पे आईडी क्रिएट नहीं हुआ है तो आपको जो है साइन अप का बटन मिलेगा जिस पे आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे अपना फुल नेम लिखेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, फिर अपना जेंडर बताएंगे, एक मोबाइल नंबर लिखेंगे, ईमेल आईडी, और यहाँ पे जो है एक सिक्योरिटी पिन आपको सेट करना होगा जो कि लॉगिन करते समय आपको समय समय पूछी जाएगी। तो वो पिन आप कुछ भी डाल सकते हैं जो आपको अच्छा लगे, और उसके बाद सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर जो एक ओटीपी सेंड किया गया है, तो ओटीपी यहाँ पे आपको डालना है। फिर यहाँ पे सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पे अपना जो आधार कार्ड नंबर है उसको आपको फिलअप करना है और फिर यहाँ पे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। अब जैसे ही नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है जिसके लास्ट में यहाँ पे दिखा रहा है, इस पे जो एक ओटीपी सेंड किया गया है, ओटीपी को यहाँ पे डालना है। फिर यहाँ पे आपको टिक करना है और सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप अपना यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लेंगे और यहाँ पे लॉगिन करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से पॉपअप खुलेगा, जिसमें आपका जो भी एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट यानी कि एबीसी कार्ड का क्रिएट करने का ऑप्शन है देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको जो है गेट नाउ के बटन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपके आधार कार्ड पे जो भी नाम रहेगा, डेट ऑफ बर्थ रहेगा, ऑटोमेटिकली यहाँ पे फैच कर लिया जाता है। यहाँ पे जेंडर भी फैच कर लिया जाता है। एडमिशन का जो ईयर है आपको बताना है कि आपका जो भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन हुआ है वो कौन से ईयर में हुआ है, उसकी जानकारी आप यहाँ पे बताएंगे, ठीक है। उसके बाद इसको ओके करेंगे तो इस तरह सेलेक्ट हो जाएगा। फिर यहाँ पे आइडेंटिटी टाइप में आपको जो है बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि आपका रोल नंबर हो सकता है, रजिस्ट्रेशन नंबर हो सकता है, इनरोलमेंट नंबर हो सकता है, या फिर न्यू एडमिशन, या फिर नॉन भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो जो भी आपके पास डिटेल्स है, जैसे कि आपका एडमिशन हुआ होगा तो कहीं ना कहीं roll number, registration number, enrolment number कुछ ना कुछ आपको मिला होगा, तो उसकी जानकारी डाल सकते हैं। अगर आपको पता नहीं है तो नॉन भी कर सकते हैं, ठीक है। नॉन करेंगे तो यहाँ पे और कुछ आपको जानकारी नहीं डालना होगा, लेकिन वही आप मान लीजिए रजिस्ट्रेशन नंबर डालते हैं और ओके करते हैं तो यहाँ पे अपना जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको आपको डालना होगा। और फिर यहाँ पे इंस्टीट्यूट का जो है नेम भी सिलेक्ट करने का ऑप्शन यहाँ पे देखने को आपको मिलेगा। मान लीजिए दूसरे जगह पे भी अपना एडमिशन लिए हुए हैं, अदर स्टेट में भी लिए हुए हैं, जैसे कि मान लीजिए ललित नारायण का बनाना चाहते हैं तो ललित नारायण का भी सर्च कर सकते हैं, या फिर आप मान लीजिए अदर स्टेट में कहीं दिल्ली वगैरह अगर अपना एडमिशन कराए हुए हैं वहाँ पे इसका डिमांड की जाती है तो वो भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अपने यूनिवर्सिटी जहाँ पे आपका एडमिशन है उसका सिलेक्शन यहाँ पे करके ओके करेंगे, ठीक है। अगर आप यहाँ पे नॉन करते हैं तो जानकारी आपको नहीं देना होगा, लेकिन ध्यान रखिएगा यूनिवर्सिटी के द्वारा मांगा जा रहा है तो अपना यूनिवर्सिटी की जानकारी और जो भी आइडेंटिटी टाइप है उसमें ज़रूर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर इनरोलमेंट नंबर पता करके डाल दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है कि गेट डॉक्यूमेंट के बटन पर क्लिक करना है। थोड़ा देर वेट करेंगे तो देखेंगे आपका जो अपार यानी कि एबीसी कार्ड भी इसको बोल सकते हैं, इस तरह से जनरेट हो जाएगा। यहाँ पर देखेंगे स्टूडेंट का जो है name, date of birth, gender और जो भी ABC ID card है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे अपना यूनिवर्सिटी में आप इसको दे सकते हैं, जिसमें जो भी आपका डेटा होगा एजुकेशन से रिलेटेड, जो भी आपका डिटेल्स होगा, इसमें समय समय पे अपडेट की जाती है। तो इस तरह से अगर आप भी अपना apaar id card यानी कि ABC ID card create करना चाहते हैं तो बड़ी आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। और बहुत ही अच्छा एक डॉक्यूमेंट है जिसके रिगार्डिंग आपका जितने भी क्वालिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी है या फिर जितने भी आपका अचीवमेंट है सभी जो इसमें मेंशन किया जाता है, जिसको ईजिली कहीं भी एक्सेस किया जा सकेगा।